हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Shiv Tiwari और आप सभी का स्वागत है Unacademy के current affairs in 10 YouTube channel पर। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे और आपकी प्रिपरेशन प्रॉपर चल रही होगी। आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं जो अभी मध्य प्रदेश में एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है जिसका नाम है charan paduka. ये मध्य प्रदेश की जो शिवराज सिंह सरकार है उन्होंने लॉन्च किया है। जो प्रवासी मजदूर है, माइग्रेंट लेबर्स, ठीक है, उनके लिए प्रोग्राम लॉन्च किया है। ये प्रोग्राम क्या है, ठीक है, और इसके क्या क्या पॉइंट आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं उनको समझने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को बिगिनिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। गाइस, ये मेरा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है। मेरा नाम Shiv Tiwari है और मुझे 6+ ईयर का टीचिंग एक्सपीरियंस है और अभी तक की टीचिंग जर्नी में मैंने 1 लाख से ज़्यादा बच्चों को ट्रेन किया हुआ है। And guys, as you know, Unacademy is the India's top e learning platform जो कि आपको घर बैठे हुए 30+ कोर्सेज की स्टडी प्रोवाइड करता है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है कि Unacademy के मोबाइल ऐप को डाउनलोड करना है और ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको अपना गोल सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं। तो नंबर ऑफ कोर्सेज अवेलेबल है Unacademy पर और इस समय ई लर्निंग की सबसे सेफ लर्निंग है। तो आप क्या कीजिए, सबसे पहले आपको डाउनलोड कीजिए, गोल सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद Unacademy के जो टॉप एजुकेटर्स उनके आप unlimited live classes, structured courses, live test and quizzes को एक्सेस कर सकते हैं। और अगर गाइज ये जो चैनल है हमारा YouTube channel current affairs in 10, इससे रिलेटेड अपडेट आपको पाना है तो आप क्या कीजिए कि जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो जितने भी अपकमिंग वीडियो उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा और जितने भी लेक्चर्स उनका आपको पीडीएफ इसी ग्रुप पर फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, ठीक है गाइज। और अगर आप Unacademy के बैंक एग्जाम का Subscription लेते हैं तो गाइज जो 1 ईयर का टोटल कॉस्ट जाता है वो है आपको 5400 का विद 10% डिस्काउंट के साथ। डिस्काउंट को लेने के लिए आपको एक कोड यूज़ करना पड़ेगा, मेरा कोड याद रखिएगा SKTLIVE। और अगर आप 2 ईयर प्लान के लिए जाते हैं तो टोटल कॉस्ट जाएगा 6480 का। So you selected either 1 year और 2 year, I think 2 year is more better than 1 year. तो कोड यूज़ करना मत भूलिएगा 10% डिस्काउंट पाने के लिए और मेरा कोड याद रखिएगा SKTLIVE। अब बात करते हैं हम लोग आज के टॉपिक की। तो आज जो हमारा टॉपिक है, मैंने अभी बताया कि हमारा जो टॉपिक है वो है चरण पादुका कैंपेनिंग। और ये जो कैंपेनिंग है रिसेंटली मध्य प्रदेश की राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है फॉर माइग्रेंट लेबर्स, ठीक है। तो आपने देखा कि अभी जो प्रवासी मजदूर हैं, अभी सरकार के द्वारा नंबर ऑफ ट्रेन्स और बसेस को लॉन्च किए जाने के बावजूद भी बहुत सारी लेबर है, बहुत सारे प्रवासी मजदूर हैं जो एक राज्य से दूसरे राज्य की ओर पलायन कर रहे हैं, ठीक है। पैदल चल करके वो अपनी डेस्टिनेशन गांव या शहरों तक पहुंच रहे हैं। तो बहुत से ऐसे लेबर हैं, मजदूर हैं जिनकी चलते चलते जो 500 किलोमीटर, 600 किलोमीटर या 1000 किलोमीटर भी चल रहे हैं, जिनके पास चप्पल नहीं है, खाना खाने को नहीं है, भोजन नहीं है, पानी पीने के लिए नहीं है, तो उनके लिए सरकार कुछ हेल्प प्रोवाइड करना चाहती है। तो इसका जो मेन एम याद रखिएगा, charan paduka मतलब लोगों को जो पैदल चल रहे हैं, नंगे पांव चल रहे हैं, उन लोगों को चप्पल या जूते प्रोवाइड किए जाएंगे इस प्रोग्राम के तहत, ठीक है। और ये जो प्रोग्राम अभी रिसेंटली लॉन्च किया, याद रखिएगा, मध्य प्रदेश की सरकार ने, और इसके तहत जो ये जो शूज या स्लीपर्स प्रोवाइड की जाएंगी ये माइग्रेंट लेबर्स को, ठीक है। तो वही हमने पॉइंट लिखा है कि under this campaigning shoes and slippers will be offered by the state government to those labours going barefoot in the order to reduce their pain, ठीक है। तो जितने भी प्रवासी मजदूर हैं वह सड़कों पर बिना जूतों के या बिना चप्पलों के चल रहे हैं, तो उन लोगों को जूते और चप्पल प्रोवाइड किए जा सके जिससे उनका दर्द दूर हो सके, ठीक है। वैसे सरकार के द्वारा अभी रिसेंटली नंबर ऑफ ट्रेन्स भी लॉन्च की गई हैं कि 1 जून से 200 से ज़्यादा ट्रेन चलेंगी, कुछ बसेस भी चलाई जा रही हैं, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ इनिशिएटिव जो गवर्नमेंट चला रही है। अब देखो जरा इस प्रोग्राम की थोड़ा डिटेल में जाए तो आपको थोड़ा कन्फ्यूजन हो सकता है। charan paduka प्रोग्राम जो है ये एक अभी रिसेंटली मध्य प्रदेश सरकार लेके आई है। ये उन प्रवासी मजदूरों के लिए है जो नंगे पैर चल रहे हैं सड़कों पे, तो उनको शूज और स्लीपर्स दी जाएंगे। इससे पहले भी दो प्रोग्राम लॉन्च हो चुके थे। एक charan paduka जो लॉन्च किया था वो मध्य प्रदेश की सरकार ने लॉन्च किया था, और दूसरा जो लॉन्च किया गया था वो याद रखिएगा छत्तीसगढ़ की सरकार ने लॉन्च किया था, ठीक है। दोनों डिफरेंट है। charan paduka जो अभी चलाया गया है वो जो प्रवासी मजदूर हैं उनको स्लीपर और शूज देने के लिए है जो नंगे पैर चल रहे हैं, और ये जो प्रोग्राम है charan paduka ये उन वनवासियों के लिए लॉन्च किया गया था या वो लोग जो कि जंगल में जाकर के तेंदू पत्ता कलेक्ट करते थे जो बीड़ी बनाने के काम आता है, ठीक है। तो मैंने दोनों प्रोग्रामों को समझाया है, I think कि आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए जरा, the Charan Paduka campaigning being conducted by the police, ये तो पहले जो अभी रिसेंटली मध्य प्रदेश वाला है उसके बारे में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। ये पुलिस के द्वारा स्टार्ट किया जाएगा और पुलिस ने जो इसको स्टार्ट किया है राव पुलिस स्टेशन इंदौर से शुरू किया गया है ये कैंपेनिंग। तो जो नंगे पैर चल रहे हैं प्रवासी मजदूर, ठीक है, उन लोगों को शूज और स्लीपर्स दी जाएगी, ठीक है। और एमपी के बारे में आप जानते हैं, एमपी के जो सीएम है वो आपके शिवराज सिंह चौहान, और अगर हम बात करने जाएं गवर्नर है लालजी टंडन साहब। अब इसका बैकग्राउंड देखिए ज़रा, 2018 में इसी तरह की स्कीम मध्य प्रदेश की सरकार ने लॉन्च की थी जिसका नाम था चरण पादुका योजना, और ये उन लोगों के लिए था जो तेंदू पत्ता को जाकर के कलेक्ट करते थे, ठीक है। तो जितने भी अगर हम बात करने जाएं जो वन्य क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं वो जंगलों में जाते थे और जो तेंदू पत्ता है उसको कलेक्ट करते थे, क्योंकि जो तेंदू पत्ता होता है वह बीड़ी बनाने के काम आता है और आप जानते हैं इंडिया में बीड़ी का बिजनेस बहुत हाई लेवल का है। तो उन लोगों को सरकार ने क्या किया कि शूज़ देना प्रोवाइड किया, ठीक है। So under this scheme government provide the shoes for male and sari, ठीक है, एंड फुटवियर फॉर फीमेल। तो जो पुरुष थे उनको जूते प्रोवाइड किए जाते थे और जो महिलाएं थी उनको साड़ी और फुटवियर्स प्रोवाइड की जाती थी, ठीक है। ये सभी वो लोग थे जो तेंदू पत्ता को कलेक्ट करने जाते थे। इस प्रोग्राम का नाम दिया गया charan paduka योजना 2018 में लॉन्च की गई थी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, ठीक है। बाकी इसके लिए देख लीजिएगा, पूरा नाम ही दिया गया था, will launch for tendupatta Abhiyan for the welfare of the forest dweller. तो जो वनवासी लोग थे उनको उन लोगों के लिए लॉन्च किया गया, ठीक है, जो जनजातीय क्षेत्र थे उन क्षेत्रों में। Madhya Pradesh government has launch this scheme on 19 April 2019। तो ये 2018 में लॉन्च की गई थी, 19 अप्रैल 2018 को। अब ये जो अभी रिसेंटली छत्तीसगढ़ में लॉन्च की गई वो क्या है, तो इसके बारे में देखिएगा, छत्तीसगढ़ charan paduka scheme.
तो आपको याद हो जब असेंबली इलेक्शन चल रहे थे तो 2018 में जो प्रधानमंत्री साहब थे वो बीजापुर गए थे अपने एक सभा को संबोधित करते हुए। तो वहाँ पर प्रधानमंत्री जी ने एक महिला को पादुका पहनाई, यानी कि स्लीपर्स पहनाई। तो वो फोटो बड़ा वायरल भी हुई थी उस समय 2018 में, ट्विटर्स पे बहुत जगह पर लोगों ने शेयर किए थे, कमेंट किए थे, ठीक है। और वहाँ से ही इस स्कीम का स्टार्ट हो गया छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, 2018 की बात करने जा रहे हैं जब इलेक्शंस के लिए वहाँ पर गए हुए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्पीच देने के लिए। The scheme aim to provide footwear to tendu leaves, tendu patta collectors to facilitate their smooth movement in the forest. तो शुरुआत में जो लोग थे, जो वन जाति क्षेत्र के में रहने वाले लोग थे, वो नंगे पैर जाया करते थे तेंदू पत्ता को कलेक्ट करने के लिए, लेकिन सरकार के द्वारा फिर उनको फुटवियर दिए जाने लगी। बाद में इसको में महिलाओं को भी जोड़ा गया, शुरुआत में सिर्फ पुरुषों को जोड़ा गया था, महिलाओं को भी बिगनिंग में जूते दिए जाते थे, लेकिन बाद में सरकार ने फिर उनको जूते देने बंद किए और स्लीपर्स देना शुरुआत की, ठीक है। तो ये जो स्कीम है छत्तीसगढ़ की अगर बात करने जाए 2018 से स्टार्ट हुई थी, क्योंकि 2018 में एक्चुअली में जब रैली को संबोधित करने गए थे पीएम जी, तब की ये बात घटना है और उसी समय से स्टार्ट मानी जाती है। और उस समय बीजेपी उस समय वहाँ पर रूलिंग पार्टी थी और जो रमन साहब थे वो वहाँ पर कैंडिडेट थे, ठीक है, सीएम कैंडिडेट। अब इसके में की पॉइंट क्या है देखो, उसके बाद जो बीजेपी गवर्नमेंट थी वहाँ पर नहीं बन पाई और अभी रिसेंटली बात करें तो कांग्रेस गवर्नमेंट है, तो जो नए सीएम आए भूपेश बघेल, उन्होंने अब इस स्कीम को हटाने की बात की है। उन्होंने डिसाइड किया है कि हम इस charan paduka योजना को बंद करने जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो बेनिफिट था उसका डायरेक्ट हम लोगों के अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है। तो हम अब लोगों को शूज और स्लीपर्स प्रोवाइड नहीं करेंगे, साड़ी प्रोवाइड नहीं करेंगे, लेकिन उसका पैसा है उनके डायरेक्ट अकाउंट में प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो अब कहीं ना कहीं सरकार, जो कांग्रेस सरकार है, ये जो बीजेपी गवर्नमेंट के द्वारा चलाया गया था उसको बंद करके, ठीक है, अब कांग्रेस उस स्कीम को उन्होंने क्लोज करने का प्रयास किया है और उन्होंने बोला है कि डायरेक्ट हम लोग बेनिफिशियरी ट्रांसफ़र, आप जानते हैं डीबीटी करने जाएंगे। तो ये जितने भी लोग हैं जो जंगलों में जाकर के तेंदूपत्ता को कलेक्ट करते हैं उन लोगों को डायरेक्ट डीबीटी किया जाएगा। तो ये पूरा फंड डायरेक्ट उनके अकाउंट में पहुंच जाएगा और वो चाहें तो जिस तरीके से इसका यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। अब सच्चाई क्या है इस स्कीम की, जरा इसमें देख लीजिएगा, मैंने नोट में दिया है। दरअसल 2005 से ये सिस्टम शुरू हुआ जब कुछ लोगों का समुदाय जंगलों में जाकर के तेंदूपत्ता को कलेक्ट करता था, ठीक है। तो 2005 से ये शुरुआत हुआ, बाद में 2008 में इसको फिर से रिन्यू किया गया, इसमें महिलाओं को भी जोड़ा गया और 2018 में बड़ा पॉपुलर हुआ, ठीक है, क्योंकि स्टेज में जब रैली को संबोधित किया जा रहा था तो प्रधानमंत्री जी ने एक महिला को देखा जो नंगे पैर थी, ठीक है, जिनको एक कार्यक्रम रखा गया था उन लोगों के लिए जो ये तेंदूपत्ता कलेक्ट करते हैं, तो उनको सम्मानित किया जाना था। तो एक महिला थी जो नंगे पैर आई, फिर प्रधानमंत्री जी ने उनको पादुका यानी कि स्लीपर्स पहनाई और 2018 से बड़ा पॉपुलर हो गया। तो एक्चुअल में इसका बैकग्राउंड जो है वो 2005 और 2008 से ही था, ठीक है। तो ये थोड़ा थ्योरी याद रखिएगा। जो अभी रिसेंटली स्कीम लॉन्च की गई है charan paduka, वो जो प्रवासी मजदूर हैं उन लोगों को चप्पल पहनाने के लिए जो नंगे पैर चल रहे हैं इस समय गर्मियों में रोडों पर।
Madhya Pradesh में जो पहले चल रही थी वो उन लोगों के लिए थी जो तेंदुपत्ता कलेक्ट करते हैं। बाकी छत्तीसगढ़ का डाटा मैंने आपको समझा दिया, छत्तीसगढ़ का डिटेल आपके सामने है, सीएम भूपेश बघेल है और गवर्नर का नाम है अनुसुईया उइके। और गाइज अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा, आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा और इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। और अगर आप Subscription लेते हैं Unacademy का तो मेरा कोड यूज़ करना मत भूलिएगा, मेरा कोड है SKTLIVE। Thank you so much for watching this video.